Hey guys, welcome back to my channel and the next topic is evaluation of training program. So evaluation of training program क्या होता है? जब Training ख़त्म हो जाती है, training program ख़त्म हो जाता है, तो उसके बाद हम उसको evaluate करते हैं, check करते हैं कि क्या ये training हमारे लिए beneficial थी या नहीं। Any time you deliver training to your team, you need to know how effective it been. Are you people getting their learning into practice and it is positively imparting their roles? मतलब कि क्या जो लोगों ने Training ली है उनके लिए वो बेनिफिशियल हुई है, वो उसको लर्निंग में ला रहे हैं या नहीं। अब इसका पर्पस क्या क्या होता है? फीडबैक के लिए हम इवेल्युएशन करते हैं कि कैसे लोगों को समझ आया है नहीं आया। पावर के लिए कि एक तरह से एक उनके अंदर एक स्ट्रॉन्ग पावर बन जाती है कि अब हमें ये चीज़ आती है, हम इसको इफेक्टिवली कर सकते हैं। एक कंट्रोल के लिए हम इवेल्युएशन कराते हैं कि हमारा उस चीज़ों पे कंट्रोल होता है कि जो हमने समझा अब हमें वो चीज़ परमानेंट के लिए आती है। अब इवेल्युएशन के दो तरीके होते हैं, pre training evaluation. Pre training evaluation क्या कहता है? It is done before training to see the current skill and knowledge of a trainee. ये Training से पहले कंडक्ट करवाई जाती है, जिसके बाद हम ये तय कर सकते हैं कि जो हमारी स्किल्स एंड नॉलेज है वो Training की करंट में क्या है, मतलब कि कंपेयर कर सकते हैं बिफोर की और आफ्टर की। ये कैसे होता है? Training नीड आइडेंटिफिकेशन, इसके लिए हमें Training नीड आइडेंटिफिकेशन की नीड है, मतलब कि हम अपना Training को आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि हमारी Training बेनिफिशियल हुई है या नहीं हुई। डिज़ाइनिंग the training programme, इसमें हमें डिज़ाइनिंग the training programme में हेल्प करता है, मतलब कि जो हमने प्रोग्राम करवाया है उसको हम और बेटर वे में कैसे डिज़ाइन कर सकते हैं, तो उसमें ये हमको हेल्प करता है। Training पार्टिसिपेंट असाइनमेंट, जिन Training पार्टिसिपेंट को, जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनसे हम फीडबैक फॉर्म भरवाते हैं, उससे हमारा ये चीज़ हो सकती है प्री Training एवेल्यूशन। नेक्स्ट आता है हमारा post training evaluation. Post training evaluation क्या कहता है? It is done after training to see the gap between training skill and expected skill, मतलब कि कितनी उसकी होनी चाहिए थी स्किल और कितनी उसकी हुई है। इसको कैसे करते हैं? इवेल्युएट the skill, इसमें हम स्किल को इवेल्युएट करते हैं। एक रिमाइंडर बनाते हैं, रिमाइंडर को हम यहाँ पे बोलते हैं शॉर्ट समरी। जो उसने सीखा उसकी एक शॉर्ट समरी उसके माइंड में हमेशा रहती है, उसके किसके एम्प्लॉय के माइंड में। उसके बाद हम बोलते हैं फॉलो अप। फॉलो अप मतलब कि हम सारा जो हमने सीखा है उसको हम अपने लाइफ में अप्लाई करते हैं। अब नेक्स्ट आते हैं हमारे मॉडल ऑफ इवेल्युएशन कि हम इवेल्युएशन किन किन तरह से करते हैं। तो बहुत सारे मॉडल हैं। सबसे पहला हमारा मॉडल होता है Kirkpatrick training evaluation. Sorry for the pronunciation but it's Kirkpatrick training evaluation. इसमें क्या होता है? In this we can check the impact of training and how well trainee trained. इसमें हम ये चेक करते हैं कि जो Training हुई है एम्प्लॉय की, ट्रेनी की, वो किस हद तक हुई है, कितनी Training हुई है। तो इसके कुछ लेवल होते हैं। इसमें फर्स्ट लेवल होता है इसका रिएक्शन।
मतलब इवेल्युएशन कब होता है? Training होने के बाद। तो इसमें हम लेवल्स में ये चेक करते हैं कि उनका जो आउटकम है Training का वो क्या रहा। सबसे पहले रिएक्शन। रिएक्शन में हम ये चेक करते हैं did you feel training worth. उसमें हम इनसे पूछते हैं कि क्या ये तुम्हारे लिए वर्थ थी जो तुमने Training ली। Next, did you think it was successful, did you like presentation style, जो तुम्हें प्रेजेंटेशन स्टाइल समझाए गए क्या तुम्हें वो पसंद आया। What were strength and weaknesses of training, तुम्हें क्या लगा कि Training की स्ट्रेंथ एंड वीकनेसेस क्या क्या थी। ये तो था हमारा रिएक्शन जो उनका आ रहा है हमारे लिए। सेकंड था हमारा लर्निंग। लर्निंग क्या कहता है? What you have and haven't learn, क्या तुमने सीखा और क्या तुमने नहीं सीखा Training के अंदर। Will you able to do result, क्या तुम सीखने के बाद रिजल्ट कंडक्ट करवा पाओगे या नहीं। उसके बाद आता है हमारा बिहेवियर। बिहेवियर में क्या कहता है? Did trainee put any of their use, क्या ट्रेनी ने अपने बिहेवियर में कोई चेंजेस लाए हैं Training के बाद। Are trainee aware that they have change their behaviour, और अगर नहीं लाए तो क्या ट्रेनी को इस बात का अवेयर है कि उसकी लाइफ में आफ्टर Training कोई चेंज आया है या नहीं आया। तो ये सारी चीज़ें बिहेवियर के अंदर आएंगी। उसके बाद आता है result. Analyse final result of training. जो फाइनल रिजल्ट ऑफ Training होता है वो एक एम्प्लॉय से ही हम जान सकते हैं जिसको Training दी गई है, क्योंकि ऑन the last उसको ही Training मिली है तो उसी को पता है कि उसको कितना समझ आया और कितना नहीं। Next one is SERO model. SERO model क्या कहता है? इसमें हमारी चार चीज़ें होती हैं, context, input, reaction and output. अब कॉन्टेक्स्ट, इसमें सीरो मॉडल होता क्या है? It focus on the measurement taken before and after the training has been carried out. इसमें हम एक तरह से मेज़र करते हैं जो हमारी Training हुई है उससे पहले क्या था और उसके बाद क्या है। तो इसमें हम सिर्फ मेज़र करते हैं अपनी Training स्किल्स को। तो कंटेक्स्ट में क्या होता है? Here we identify and evaluate training need based on collecting information. Context क्या होता है हमारे पास? कलेक्शन ऑफ इंफॉर्मेशन। तो इसमें हम आइडेंटिफाई करते हैं और इवेल्युएट करते हैं उसको जो हमने इंफॉर्मेशन कलेक्ट करी है। इवेल्युएशन तो हो ही रहा है। उसके बाद इनपुट। इनपुट में क्या करते हैं? Here we analyse the effectiveness of the training. वहाँ तो हमने कलेक्ट किया था इन्फॉर्मेशन को, यहाँ पे हम इंफॉर्मेशन की इफेक्टिवनेस को देख रहे हैं कि वो हमारे गोल्स को अचीव करने में कितना ज़्यादा हेल्पफुल है। ओके, उसके बाद रिएक्शन। रिएक्शन में हम ये देखते हैं analysing the reaction of a delegate to training in order to make improvement. Improvement करने के लिए जो हमने Training ली है वो कितनी ज़्यादा डेलिकेट है, रिएक्शन क्या है मतलब कि Training का। उसके बाद लास्ट होता है हमारा आउटकम। आउटकम कहता है what actually happen as a result of training. Actual में जो रिजल्ट आया है Training का वो क्या आया है, लर्नर लेवल पे क्या आया है, लर्नर ने क्या सीखा, वर्क प्लेस पे क्या इफेक्ट आ रहा है उसका, टीम पे क्या इफेक्ट आ रहा है, पूरे होल बिजनेस पे उसका क्या इफेक्ट आ रहा है।
नेक्स्ट आता है हमारा Phillips evaluation model. Phillips evaluation model में हमारे कुछ पॉइंट्स होते हैं, कुछ लेवल्स होते हैं जिनके थ्रू हमें पता चलता है कि हमारी इवैल्यूएशन कैसी है। इसमें सबसे पहले होता है हमारा collect pre program data. Collect pre program data में हम क्या करते हैं, हम कंपेयर करते हैं अपने मैट्रिक्स को, जो हमारा पुराना मैट्रिक्स था और जो हमारा अब Training के बाद मैट्रिक्स आया है, मतलब कि प्री प्रोग्राम, मतलब कि पहले जो हुआ था उसको हम कलेक्ट करते हैं। नेक्स्ट हमारा आता है कलेक्ट पोस्ट प्रोग्राम डाटा, मतलब कि Training के बाद जो हमारा डाटा इकट्ठा हुआ है हम उसको कलेक्ट करते हैं। इसमें उसको कलेक्ट करने का मेन मोटिव हमारा क्या होता है कि वो हमारे ऑर्गेनाइजेशन की परफॉर्मेंस का रिकॉर्ड मेंटेन करने में हेल्प करता है। नेक्स्ट आता है हमारा isolate the effect of learning program. इसमें हम क्या करते हैं कि हम ये देखते हैं कि जो हमारी लर्निंग हुई है, जो Training के दौरान लोगों ने सीखा है, उसका एक्चुअल बेनिफिशियल किसको जाता है, Training को या फिर किसी और को। इसमें हम कैसे आइडेंटिफाई करते हैं कि जो हमारी Training मिली है उनका रिजल्ट किसके थ्रू हुआ है, क्लाइंट लीडरशिप के थ्रू, प्रोग्राम पार्टिसिपेंट्स के थ्रू, पार्टिसिपेंट सुपरवाइजर के थ्रू, किसके थ्रू हमें वो रिजल्ट एक्चुअल मिला है। Next is convert data to monetary benefit. अब जो हमारे पास डाटा है, इंफॉर्मेशन हमने कलेक्ट करी है, उसको हम कंपेयर करते हैं कंपेयर टू प्रोग्राम कॉस्ट, की प्रोग्राम में कितनी कॉस्ट लगी उससे हम उसको कन्वर्ट करते हैं, मतलब मॉनेटरी मतलब कॉस्ट मनी की फॉर्म में। उसके बाद आता है हमारा tabulate program cost. Tabulate program cost कहता है कि जितनी भी हमारी कॉस्ट Training में लगी है उसको सारे को, चाहे वो फर्नीचर का खर्चा हो, कंप्यूटर का खर्चा हो, किसी का भी हो, उसको सबको एक साथ अलग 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 लिखे। उससे क्या होएगा, हमें पता चल जाएगा कि कितनी चीज़ का कितना ज़्यादा कॉस्ट हमने बियर किया है। नेक्स्ट आता है हमारा कैलकुलेट रिटर्न। अब हमने वो तो एनालाइज तो कर लिया, अब हम ये भी तो देखेंगे ना कि हमारा रिटर्न हमें कितना मिला है, जो हमने काम करा है, जो Training हमने प्रोवाइड करवाई है एम्प्लॉयज़ को, हमें कितना रिटर्न मिल रहा है उसका। उसके बाद लास्ट में हम आइडेंटिफाई करेंगे कि हमारे इंटेंजिबल मेजर्स क्या क्या है, मतलब कि जिनको हम छू नहीं सकते, नॉन मॉनेटरी जो हमारे मेजर्स होते हैं, जैसे कि अगर हमें किसी के थ्रू बहुत अच्छी नॉलेज मिली है, किसी एम्प्लॉय के थ्रू गुड आइडिया आया है। Next topic is ROI framework. ROI क्या होता है? रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट। मतलब हमने Training में इन्वेस्टमेंट तो करी, लेकिन हमें उसका रिटर्न क्या मिला, कैसे मिला, तो ये हमें कैसे पता चलता है कि हमें ROI कितना मिला, कैसे मिला इन टर्म्स ऑफ Training. तो सबसे पहले did the investment succeed, जो हमने इन्वेस्टमेंट करी थी क्या हम उसमें सक्सेसफुल हुए, क्या उतनी इन्वेस्टमेंट में लोगों तक वो बात पहुंची जो हम पहुंचाना चाहते थे। Did the training impact business goal, क्या Training के थ्रू हमारा बिजनेस गोल इम्पैक्ट हुआ, कुछ उसमें चेंजेस आए या नहीं। Did training impact work activities, क्या Training ने वर्क एक्टिविटीज़ को चेंज किया, क्या उसमें कोई चेंजेस आए। Were trainee satisfied, last point, क्या ट्रेनी सेटिस्फाइड हैं जो उनको Training मिली है उससे।
अब नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा management development program. Next topic, management development program क्या होता है? सिर्फ हम एम्प्लॉयज़ के लिए ही नहीं सोचते, हम मैनेजमेंट की डेवलपमेंट के बारे में भी सोचती है organisation. It is a process of developing the ability of manager and executives. Managers खुद से नहीं बन जाते, उनको बनाना पड़ता है, सेल्फ बॉर्न नहीं होता कोई भी manager. It is necessary to take a continuous management development program. ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि मैनेजमेंट डेवलपमेंट प्रोग्राम हर ऑर्गेनाइजेशन में हो। इसकी इंपॉर्टेंस क्या होती है? Due to rapid change in technology, अगर टेक्नोलॉजी में रैपिड चेंज आ रहा है तो अगर हमारा मैनेजमेंट डेवलप्ड है तो हमारे लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। To meet the need of customer, customers की नीड्स को मीट करने के लिए ये ज़रूरी है। To understand social networking, social networking को अंडरस्टैंड करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। To have harmony and peace in organisation, harmony और पीस बनाए रखने के लिए ऑर्गेनाइजेशन में तब भी ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। टू मेक राइट चॉइसेस, अगर मैनेजमेंट डेवलप होगी तो वो राइट डिसीजंस लेगी, राइट चॉइसेस लेगी, तो उसके लिए भी हमारा ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इसकी नीड्स क्या क्या होती हैं? नीड्स, ऑब्जेक्टिव एंड इंपॉर्टेंस, ये ऑलमोस्ट सब कुछ सेम ही है। The next we have needs of management development program. तो सबसे पहले HR development में हेल्प करता है, ऑर्गेनाइजेशन गोल को मेंटेन करने में हेल्प करता है। Well developed management can change the face of organisation. अगर किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की मैनेजमेंट डेवलप होगी तो वो पूरी ऑर्गेनाइजेशन चेंज हो सकती है। ऑब्जेक्टिव क्या क्या होते हैं इनके? Increase capability of manager, improve decision making, ensuring personal growth, to bring change in behaviour, to increase job satisfaction. So the next topic is design and delivery of management development program. कैसे हम इसको डिज़ाइन कर सकते हैं, कैसे हम इसको डिलीवर कर सकते हैं मैनेजमेंट के लिए। लुकिंग एट ऑर्गेनाइजेशन ऑब्जेक्टिव, क्या ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव हैं, उनको कैसे हम सेटिस्फाई कर सकते हैं। असर्टेनिंग डेवलपमेंट नीड, नीड को असर्टेन करना कि उसमें नीड क्यों आ रही है मैनेजमेंट को डेवलप करने की। Appraisal of present management talent, management के टैलेंट को अप्रेज करना, उनको बताना कि हाँ आपका टैलेंट अच्छा है, हम आपको अगर Training देंगे तो वो और अच्छा हो जाएगा। मैनेजमेंट पावर इन्वेंट्री, सब मैनेजर्स के पावर बायोडेटा को कलेक्ट करना और ये देखना कि किसकी कितनी कैपेबिलिटी है और किस में कितनी स्किल्स है किसी पर्टिकुलर काम को करने की। इंडिविजुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम, हर किसी मैनेजर का इंडिविजुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम लेके आना ताकि उनको सेल्फ मोटिवेशन मिले उससे। Establishing of training and development program, अपना जो Training प्रोग्राम हम बना रहे हैं उसको इस्टेब्लिश करना और उसको वर्क में लेके आना। उसके बाद लास्ट में क्या करते हैं हम, इवेल्युएशन ऑफ डेवलपमेंट प्रोग्राम, जो हमने डेवलपमेंट प्रोग्राम मैनेजर्स के लिए बनाया है उसको इवेल्युएट करना और उसका लास्ट में आउटकम देना कि उसका एक्चुअल आउटकम आया क्या है। So guys, this is all about today's video and it's the end of fourth unit of training and development. I uploaded all the 4 unit. You can check my previous videos for that, and if you guys have any doubt, do let me know in the comment section.